हेलो एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। इनका नाम है Irfaan Ali और ये Guyana के प्रेसिडेंट हैं। Guyana 1831 से लेके 1966 तक ये ब्रिटिश की कॉलोनी हुआ करती थी और आज भी 40% जो Guyana में लोग रहते हैं लगभग वो इंडियन ओरिजिन के हैं। और उसके साथ ही जब से Irfaan Ali प्रेसिडेंट बने हैं Guyana के, तब से Guyana और भारत के बीच में रिलेशन काफ़ी अच्छे हुए हैं। इसके साथ ही मैं एक बात और बता दूं कि साउथ अमेरिकन कंट्रीज में काफ़ी भर भर के मिनरल्स वगैरह मिलते हैं, लेकिन एक जो सबसे बड़ा इशू है साउथ अमेरिकन कंट्रीज के साथ वो ये है कि लॉ एंड ऑर्डर पे उनका कंट्रोल नहीं है। 29 मार्च को बीबीसी ने एक इंटरव्यू कंडक्ट किया Irfaan Ali के साथ में, जहां पे इंटरव्यूअर ने कुछ सवाल जवाब किए Irfaan Ali से, इनके ओपिनियन जाने, इनके कुछ प्लान्स जाने अपने देश के लिए, अपने देश के बारे में। तकरीबन सभी सवालों के जो जवाब थे वो काफी बेहतरीन तरीके से दिए गए Irfaan Ali के द्वारा। लेकिन उसी बीच जो इंटरव्यूअर होता है, क्योंकि ये बीबीसी का है, तो वेस्टर्न कंट्रीज और वेस्टर्न मीडियाज को अपने एजेंडा, अपने प्रोपेगेंडा को चलाना है। और इन अ वे अगर आप इस इंटरव्यू को खुद से देखेंगे तो आपको एक चीज जो काफी अच्छे तरीके से रियलाइज होगा वो ये होगा कि कोई भी काम वेस्टर्न कंट्रीज को अगर सूट करता है तो वो काम काफी अच्छा होता है, लेकिन सेम काम अगर कोई और देश करता है, यानी कि नॉन वेस्टर्न कंट्रीज करते हैं, तो वेस्टर्न कंट्रीज को काफी परेशानी होता है उस चीज से। मैं उस इंटरव्यू का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन सेक्शन में मैं लगा दूंगा और मैं ये रिक्वेस्ट करता हूं आप सभी लोगों से कि आप लोग जाके उस इंटरव्यू को देखिएगा, ताकि एटलीस्ट हमें समझ में आए कि किस तरीके से जो वेस्टर्न मीडिया है या मीडियाज हैं वो अपने प्रोपेगेंडा को रन करते हैं। मगर आगे बढ़ने से पहले आपको मेरा एफर्ट पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो वो भी आप मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। इसके पहले कि हम बीबीसी और Irfaan Ali के इंटरव्यू के बारे में कुछ और जानें, एक थोड़ा सा रियलिटी चेक करते हैं ब्रिटिश एम्पायर के बारे में। ये आप जो आर्टिकल देख रहे हैं ये world atlas dot com का आर्टिकल है और इसके हिसाब से यूनाइटेड नेशन के द्वारा 195 कंट्रीज को मान्यता मिली है, यानी कि रिकॉग्निशन मिला है। उसमें से कुछ लगभग 60 जो देश हैं वो ब्रिटिश की कॉलोनी हुआ करती थी और ब्रिटिश की कॉलोनी लगभग लगभग 400 सालों तक इनका एम्पायर था। और इनका जो आखिरी एम्पायर था वो था हांगकांग, जिसको कि आज़ादी मिलती है 1999 में। अधिकतर देशों को जो आज़ादी मिली है वो लगभग फर्स्ट वर्ल्ड वॉर और सेकेंड वर्ल्ड वॉर के आसपास मिला है। अब इस चीज को देखने का, सोचने का बहुत सारा नजरिया है। अगर वर्ल्ड वॉर ना होता तो शायद ये सब कॉलोनीज कुछ सालों तक और भी चलते रहते हैं। भारत भी एक परफेक्ट एग्जाम्पल है कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर जब होता है तो ब्रिटिशर्स काफ़ी कमज़ोर होते हैं और उसके साथ ही जो हमारे फ्रीडम फाइटर्स होते हैं वो लोग भी काफ़ी सालों से फ्रीडम स्ट्रगल कर रहे थे, तो एट द एंड ब्रिटिशर्स को भारत से जाना होता है। अब अगर पर्सनली कोई मुझसे पूछे कि क्या वर्ल्ड वॉर वन सही था या गलत था, क्योंकि हमें आज़ादी मिली है सेकेंड वर्ल्ड वॉर के कारण, उसका या कह ले कि उसका एक बहुत बड़ा कॉन्ट्रीब्यूशन है हमारे आज़ादी में, तो मेरे हिसाब से सेकेंड वर्ल्ड वॉर सही था। अब आप सोचिए कि जो कॉलोनीज का जो एक बेसिक डीएनए होता है या जो इसका सोच होता है या जिस चीज़ के ऊपर कॉलोनीज को बनाया जाता है उसके पीछे का एजेंडा ही यही होता है कि एक स्ट्रॉन्गर देश दूसरे कमजोर देश के ऊपर अटैक करेगा, उसको कंट्रोल करेगा और इसका जो वेल्थ है यानी इसके जो पूरा पैसे हैं, मिनरल्स हैं, उसको यहाँ से पूरा उठा के यहाँ पहुंचा देगा। तो सपोज दैट कि ये कोई कंट्री ए है, अगर आप इस देश का सारा मिनरल्स को, सारे अनाज को, सारे फैसिलिटीज को अगर आप यहाँ से यहाँ ट्रांसफर कर देंगे तो ऑफकोर्स यहाँ पे भुखमरी होगा ही होगा। तो उस भुखमरी के कारण अगर कोई लोग वहां पे मरते हैं तो उसका जो जिम्मेदारी है वो सिर्फ और सिर्फ जो स्ट्रॉन्गर देश है उसके ऊपर ही बनता है। क्या कभी आपने कभी सुना, देखा या एटलीस्ट पढ़ा कहीं पे कि जो ब्रिटिश की जो क्वीन है या किंग है, इन्हें कोई अफसोस है अपने काम पे, या कभी ये घुटने टेक के दुनिया के सामने माफी मांगे? नहीं मांगे। अगर आप यूट्यूब पे जाते हैं तो आपको बहुत सारे वहां पे, अ, यूट्यूब चैनल्स मिल जाएंगे, इनफैक्ट वीडियोस भी आपको वहां पे बहुत सारे मिल जाएंगे जो ये बताता है कि किस तरीके से ब्रिटिश म्यूजियम में दुनिया भर का चोरी किया हुआ सामान वहां पे रखा हुआ है और उसमें भी बहुत बड़ा जो हिस्सा है वो भारत का है। सो लिटरली अभी भी हमारा जो बहुत बड़ा जो एंटीक सामान है वो ब्रिटिश म्यूजियम में पड़ा हुआ है और सबसे अफसोस की बात यह है कि सरकार इसके बारे में कभी आवाज भी नहीं उठाते हैं। खैर ये ऑल टुगेदर एक बहुत ही लंबा टॉपिक हो जाएगा तो हम अपने एजेंडा से नहीं भटकेंगे। ये ए एन आई का 2022 का आर्टिकल है जिसका टाइटल ही है कि why is London money laundering capital of the world. ध्यान रखिए, कैपिटल ऑफ द वर्ल्ड। अब हमें ये लगता है ना कि रशिया का यूएस और यूके के साथ रिलेशन अच्छे नहीं है, लेकिन हकीकत ये है कि यूके पूरा का पूरा रशियन मनी से फ्लडेड है। जो भी ओलिगार्क्स या बिजनेसमैन है रशिया के, वो उनके पास इतने पैसे हैं कि उनको ये लगता है कि उनका पैसा सिर्फ रशिया में सेफ नहीं रहेगा, इसीलिए पॉसिबली वो उन सब देशों को तलाशते हैं जहां पे वो देश आपसे पैसा ले, आपसे टैक्स ले और आपके नाम पे या आपके पास जो अथाह संपत्ति है उसको वो ढंग से प्रिजर्व करके रखे। तो इन अ वे अगर मैं कहूं तो पूरा का पूरा यूके रशियन मनी से फ्लडेड है, या इनफैक्ट ये कह लें कि यूके सर्वाइव ही कर रहा है मनी लॉन्ड्रिंग के पैसे पे। उसके बाद अगर मैं तीसरा आर्टिकल दिखाऊं तो पूरा यूके में, ये 2021 का आर्टिकल है बाय द वे, पूरा यूके में लगभग 360 बैंक्स हैं जिसमें भी 130 बैंक का जो हेडक्वार्टर है वही यूके में है। अब एक चीज आप लोगों ने भी ये नोटिस किया होगा कि अगर किसी भी देश में या किसी भी शहर में अगर एक टाइप का ही बिजनेस काफी फ्लरिश करता है तो उस टाइप के बिजनेस को काफी संरक्षण दिया जाता है। तो अगर यूके में इतने सारे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस या बैंक है तो कहीं ना कहीं जो सरकार है वो इन सब इंस्टीट्यूशंस को काफी वो बेनिफिट पहुंचाते हैं, या तो जो रूल रेगुलेशन होना चाहिए पैसे को मेंटेन करने का उसमें काफी ढिलाई बरती जाती है, ताकि यूके में खास करके जो मनी लॉन्ड्रिंग का पैसा है वो आए और जो भी फाइनेंशियल ऑफेंडर्स होते हैं उनके बारे में कहा ही जाता है कि यूके एक सेफ हेवन है। अब थोड़ा सा बात कर लेते हैं इस इंटरव्यू के बारे में जो कि बीबीसी के द्वारा कंडक्ट किया गया था। और जब से ये इंटरव्यू ऑन एयर हुआ है या यूट्यूब या और भी अलग अलग सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे आया है, तब से बढ़ चढ़कर लोग इस इंटरव्यू को देख रहे हैं और Irfaan Ali की तारीफ कर रहे हैं। साथ में उनको ये भी समझ में आ रहा है कि ये जो जर्नलिस्ट है ये किस तरीके से अपने विचार या अपने देश का विचार को इनके माथे पे थोप रहे हैं। वैसे तो नॉर्मली होता है कि जो पत्रकार होते हैं वो काफ़ी न्यूट्रल होते हैं और उनका जो सवाल होता है वो काफ़ी अनबायस्ड तरीके से होता है, लेकिन इस इंटरव्यू में ऐसा कहीं से भी दूर दूर तक आपको ये झलक महसूस नहीं होगा कि ये इंटरव्यूअर अनबायस्ड थे। सो अगर मैं मैप में दिखाऊं तो ये है Guyana और ये है फ्रेंच गुयाना। ये बाय the way अभी भी कंट्रोल्ड बाय फ्रांस है। इसकी भी बड़ी इंटरेस्टिंग कहानी है, मैं चाहूंगा कि आप लोग इसके बारे में भी जाके पढ़ें। सो, अगर आप Guyana को मैप में देखते हैं तो Guyana या इनफैक्ट जितने भी जो साउथ अमेरिका में देश आते हैं सभी के पास मिनरल्स काफ़ी भरे पड़े हुए हैं, लेकिन इन देशों में लॉ एंड ऑर्डर का काफ़ी इशू है। लेकिन रिसेंट टाइम में Guyana काफ़ी अच्छे तरीके से ये कोशिश कर रहा है कि वो अपने देश को डेवलप करे और इसके कारण अलग अलग देशों का इन्वेस्टमेंट को अपने देश में इनवाइट करे। इसी बीच Guyana को ये मालूम पड़ता है कि उनके पास बहुत बड़ा भंडार है ऑयल का, यानी कि क्रूड ऑयल का। तो कहीं पे भी अगर एक्सप्लोरेशन होता है या ऑयल निकाला जाता है तो उस प्रोसेस में कुछ ना कुछ जो डैमेज होता है वो नेचर को पहुंचता ही पहुंचता है। और सभी देश अगर इनफैक्ट Guyana के बदले यहाँ पे अगर कोई और भी देश होता तो वो भी अपने मिनरल्स को निकालता और उस मिनरल्स को बेच के वो अपने देश का जो डेवलपमेंट है उसको वो करता। क्योंकि वो वेस्टर्न कंट्रीज करता तो इसलिए उसके बारे में कहीं से कोई बात नहीं होती, कहीं पे कोई climate change या क्लाइमेट को डैमेज करने की कहीं से कोई बात नहीं होती। लेकिन क्योंकि ये साउथ अमेरिकन कंट्री है तो इसलिए जो वेस्टर्न मीडियाज है उनको काफ़ी परेशानी है। तो इसी बात को कोट करते हुए जो इंटरव्यूअर था वो ये कह रहा था कि आप जो ऑयल निकालने की बातें कर रहे हो तो उससे क्या लगता है कि climate change या क्लाइमेट को कहीं से नुकसान नहीं पहुंचेगा। उसी के जवाब में Irfaan Ali कहते हैं कि Guyana के पास बहुत बड़ा फॉरेस्ट रिजर्व है जो कि उस कार्बन एमिशन को अपने अंदर सोख लेगा। और इसी इंटरव्यू में वो ये भी कहते हैं कि Guyana एक कार्बन न्यूट्रल देश है। कहने का मतलब है कि अगर एक सर्टन परसेंटेज ऑफ कार्बन अगर रिलीज होता है तो Guyana के पास इतने पर्याप्त फॉरेस्ट हैं कि जो कार्बन रिलीज हुआ है उसको वो पूरा एब्जॉर्ब कर ले, यानी कि किसी भी तरीके से जो एटमॉस्फेयर है उसको डैमेज ना पहुंचे। और इसी इंटरव्यू में Irfaan Ali ये भी कहते हैं कि वो बिल्कुल नहीं चाहते हैं कि जो वेस्टर्न कंट्रीज हैं या जो सो कॉल्ड डेवलप्ड नेशन है वो Guyana को climate change के ऊपर वो ज्ञान दे। अभी हम सभी को पता है कि इसराइल अटैक कर रहा है गजा में, रशिया और यूक्रेन के बीच में लड़ाई है, तो क्या यहाँ पे जो climate change का असर नहीं हो रहा? अगर आप सिप्री का वेबसाइट जाके पढ़ेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि टॉप टेन आर्म्स एक्सपोर्टिंग कंट्रीज में लगभग लगभग टॉप का छह से सात जो कंपनीज है वो यूएस का ही है। तो क्या वो सब जब आर्म्स एमुनेशन जब बनता है, मैन्युफैक्चर होता है, तो क्या उसमें climate change नहीं होता या वो किसी तरीके से क्लाइमेट को असर नहीं पहुंचाता है? तो बिल्कुल पहुंचाता है। और इनफैक्ट यूएस का जो फॉरेन पॉलिसी है वही सपोर्ट करता है आर्म्स को बेचने के लिए। और अगर किसी भी देश के पास वेल्थ है या किसी भी देश के पास कोई ऐसा रिसोर्स है जिसको वो बेच के अपने देश में इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट करे, अपने देश में हेल्थ केयर को बढ़ाए, अपने देश में एजुकेशन को बढ़ाए, तो इसमें क्या गलत है? क्या कभी आपने सुना है कि वेस्टर्न कंट्रीज सऊदी अरेबिया को ये कह रहे हैं कि हाँ आप जो ऑयल एक्सप्लोरेशन कर रहे हैं तो इससे काफ़ी नुकसान पहुंच रहा है? इनफैक्ट सऊदी अरेबिया 90% ऑयल एक्सपोर्ट करता है, यानी कि उसका जो जीडीपी का 90% का जो इनकम होता है वो ऑयल बेस्ड इनकम ही होता है। क्योंकि वेस्टर्न कंट्रीज अब ये चाह रहे हैं कि 2030 के आसपास तक वो कंप्लीट तरीके से पेट्रोल डीजल गाड़ी को छोड़ के वो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की तरफ मूव कर जाएं, तो उनको लगता है कि पूरा दुनिया को वही करना चाहिए जो वेस्टर्न कंट्रीज सोचते हैं। फिर से मैं एक बार दोहराऊंगा आप लोगों से कि आप इस इंटरव्यू को जाके आप देखिएगा ताकि आपको समझ में आएगा किस तरीके से ये सो कॉल्ड जो वेस्ट के जर्नलिस्ट है ये अपने ओपिनियन को थोप, थोपते हैं और जब खुद आर्म्स वगैरह बेचते हैं, जब खुद वॉर करवाते हैं, तब कहीं से कोई climate change नहीं होता है। लेकिन एक देश बहुत ही लीगल तरीके से अपने मिनरल्स को बेच के जब वो डेवलप करना चाहता है अपने देश को, तो इन सब मीडियाज को या इन सब मीडिया हाउसेस को काफ़ी तकलीफ होती है। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफ़ी चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Good bye.